असलाहलेकूम फ्रेंड विलकम टू माय यूट्यूब चैनल मायने में जमीर अली उमीद करता हूँ आप सब खेरियत से होंगे यह MS Word की सीरीज का सेशन नबर 21 ने लास टाइम जो हमने डिसक्स किया था वो पेज लियाउड का पार्ट नबर 2 था आज जो हम डिसक्स करेंगे पेज लियाउड का पार्ट नबर 3 यह आज इस सेशन में जो हम डिसक्स करेंगे पेज बेग्राउन पेज बेग्राउन में आप सीखेंगे कि हाव सेट वाटर मार्क और हाव कस्टमाइज इट कि आप किस तरह से अपने page पे watermark set कर सकते हैं या उसको customize कर सकते हैं Second option है कि आप किस तरह से page का color change कर सकते हैं या page का color customize कर सकते हैं Third option है कि आप किस तरह से अपनी documents अपने page का border set कर सकते हैं तो आज हम ये 3 importance point पढ़ेंगे इस session में सबसे पहले आपको क्या करना है आपको layout option में जाना है layout option में जाने के बाद आप जैसे click करेंगे तो आपके पास यहाँ पे page background के नाम से एक ribbon मिलेगा page background के नाम से जो ribbon आपको मिलेगा उस ribbon में आपके पास तीनो option है कि किस तरह से आप watermark set कर सकते हैं, page का color set कर सकते हैं पेज का बॉर्डर सेट कर सकते हैं सबसे पहले वाटर मार्क है क्या वाटर मार्क का मतलब यह है कि सम्टाइम आपने लाजमन देखा होगा कि आपके पास जो डिक्मेंट्स होती है उनमें आप वाटर मार्क सेंट करना चाहते हैं मीस के यहां तो इंफिडेंशल होनी होगी कि आप वहाँ पे एक वाटर मार्क सेट करना चाहते हैं मैं एक इंप्लिमेंट करके दिखाता हूँ यहां पे मैं डिफॉल्ट यह वाटर मार्क सेट कर रहा हूँ तो चेक करेंगे आपके पास यह एक वाटर मार्क सेट हो गया है उसको कहा जाता है वाटर मार्ग अब यह वाटर मार्ग को आप कस्टमाइज किस तरह से कर सकते हैं आपको यहां पे वाटर मार्ग पे सिलेक करने के बाद आप कस्टमाइज में जाएंगे कस्τοमाईज के जाने के बाद आप क्या करेंगे यहां से वाटरमाग को कस्τοमाईज कर सकते है जैसे के English क्या है, Text क्या है, Font Style क्या है या Size क्या है, Color क्या है या Further आपके पास यह Option है और Text यहां पे में दे रहा हूं के Session 22 तू और उसके बाद font style में यही रहने दूगा और size यही रहने दूगा और यहां से मैं color change करता हूँ color में यह रखता हूँ apply करेंगे cancel करेंगे तो यहां पे check करें अब आपके पास यह watermark clear show रहाए कि आप किस तरह से अपनी documents में watermark set कर सकते हैं और किस तरह से customize कर सकते हैं text अगर आप remove करना चाहिए यहां पे click करेंगे तो remove हो जाएगा make sure कि यह जो watermark है यह आपके जितने भी documents के page हैं उस पे set हो जाएगा जिस तरह से header and footer होता है then आपके पास कि आप किस तरह से अपने page का color change कर सकते हैं simple आप क्या करेंगे यहां पे color पे click करेंगे page color पे यहां से आप जोए कोई भी page color select कर सकते हैं तो यह आपके पास क्या various color है कि अगर आप page color set करना चाहें तो आप यहां से page color set कर सकते हैं इस तरह से एक आपके पास option है किस तरह से आप page का border sate कर सकते हैं सिंपल आप क्या करेंगे page border पे क्लिक करेंगे page border के बाद आपके पास यहाँ पे अलग-अलग option मिलेंगे जिनमे से यहाँ आप border नहीं रखना चाए तो यहाँ नम ने means-corkoic seasoning कोई border इंप्लीमेंट नहीं मैं यहां से क्लिक करता हूं तो यह आपके पास border style है जो भी आप border यहां पे implement करें आप कर सकते हैं मैं यहां पे यह border रख रहा हूं यहां से आप color border change करना चाहें तो आप कर सकते हैं यह color border हो गया दिन आपके पास further option है कि आप किस तरह का border set करना चाते है या आपके पास option है कि आप top से border set करना चाते है bottom से करना चाते है यहाँ आफ left से या right से तो मैंने जो है छारोン सुरत में सब को tick किया हुआ है अगर आप untick करेंगे तो check करें यहाँ पर आपके पास border show नहीं हो रहा है, यहां पे टिक करेंगे तो यह border आपके पास preview में आ रहा है, ओके करेंगे यह आपके पास border भी set हो गया, यह आपके पास page पे border भी set हो गया है, इस तरह से आप क्या कर सकते, page पे border, page का color and page पे watermark send कर सकते, आज की वीडियो में इतना इंशालों नेक्स वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए अलाफेश